Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपको एक ट्रेडिशनल डिश गुड़ का मीठा चावल बनाना सिखाऊँगी, जो कि वसंत पंचमी के दिन बनाया जाता है। ये खाने में इतना स्वादिष्ट होता है और बनाने में इतना इजी कि आप इसको कभी भी बनाकर खा सकते हैं। यहाँ पर मैंने एक कटोरी चावल लिया है, जिसको कि 15-20 मिनट के लिए भिगो कर रख दिया है। अब यहाँ पर सवा कटोरी के करीब मैंने गुड़ लिया है। इसको इस तरह से क्रश करके तीन कटोरी पानी उबालने रख दिया है और उसमें ये क्रश्ड गुड़ हम डाल देंगे, जिससे कि हमारा ये गुड़ इसमें गर्म पानी में गल जाए। अब एक साइड मैंने इधर कुकर में दो बड़े चम्मच घी के लिए हैं, ये शुद्ध देसी घी है। अब हम इस घी को गर्म होने देंगे और इस घी में हम अब जो हमारे भीगे हुए चावल थे उसको धो करके इनको भून लेंगे। इन मीठे चावल को आप कभी भी बनाकर खा सकते हैं, कोई ये नहीं है कि जब कभी त्यौहार हो तभी खाएँ। आजकल विंटर का सीज़न है तो गुड़ के आइटम खाने चाहिए। तो आप इस तरह से मीठे के शौकीन हैं तो ये मीठा चावल ज़रूर बना के खाइए, बहुत ही टेस्टी होता है। अब ये देखिए, मैं ये चावल घी में भून रही हूँ। अब मैंने यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं, जैसे किशमिश, ड्राई कोकोनट, काजू और इलायची। इलायची को मैं फोड़ करके डाल दूँगी, इसके अंदर के बीज निकाल दूँगी। अब ये थोड़ा मैं चावल भून रही हूँ, उधर मेरा पानी, गुड़ का पानी गर्म हो रहा है। अब मैंने ये सभी ड्राई फ्रूट्स चावल में डाल दिए हैं। आप अपनी पसंद के कोई भी और ड्राई फ्रूट्स इसमें डाल सकते हैं। इसमें आप सौंफ भी डाल सकते हैं, सौंफ का टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। अब इनको हम अच्छे से भून लेंगे। ये देखिए, एक दो मिनट के लिए आप बस इसको भून लीजिए। इधर आप देखिए, मेरा ये गुड़ नरम हो चुका है, गल चुका है, पानी उबलने लगा है। अब हम इस उबलते हुए पानी को, गुड़ के पानी को चावल में डाल देंगे। अब बस इस बात का ध्यान रखिएगा कि जब हम, अब हम प्रेशर कुकर का ढक्कन लगा देंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। आपको इसको फुल फ्लेम में नहीं पकाना है, पहले एक दो सीटी आने दीजिए, उसके बाद पाँच मिनट के लिए धीमी आंच में इसको पकाने के लिए रख दीजिए, क्योंकि गुड़ डालने से चावल इजीली गलता नहीं है। जैसे हम नॉर्मली चावल बनाते हैं वो गल, गल जाते हैं, तीन चार सीटी में गल जाते हैं, लेकिन गुड़ वाले चावल थोड़ा टाइम लगाता है मीठा चावल। तो आप इसको दो सीटी आने के बाद पाँच मिनट के लिए धीमी आंच में पकाइए और जब उसका कुकर पूरा प्रेशर निकल जाए तभी इसके ढक्कन को खोलिए। बस हमारा ये देखिए मीठा चावल, गुड़ का चावल तैयार है। तो कैसी लगी आपको ये मेरी रेसिपी, ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए।